ओके, सो अब हमारी वेबसाइट होस्टेड है बीन स्टैक पे और हम लोगों ने अटैच कर लिया है अपने डोमेन को अपनी वेबसाइट से, अपने एप्लीकेशन से। लेकिन अब इसमें क्या है, बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। इसमें भी हमने तीन डोमेन यूज़ किए हैं। एक तो हमारा रूट डोमेन है, मतलब अगर हम इसको ऐसे कॉल करते हैं तो भी हम एक्सेस कर पाएंगे साइट को। साथ ही साथ में अगर हम डब्ल्यू डब्ल्यू यूज़ करते हैं then also we can access, and अगर हम नॉर्मली यहाँ पे मेन यूज़ करते हैं तब भी हम लोग एक्सेस कर सकते हैं साइट को, main dot, main dot, main dot and H T T P पे अभी हम एक्सेस कर पा रहे हैं। Yes, that is actually not secure. But अब हमें क्या करना है, हमें डोमेन लगाना है। डोमेन लग गया, अब हमें डोमेन पे SSL या अपना SSL सर्टिफिकेट इंस्टॉल करना है जिससे हमारी साइट सिक्योर रहे, ठीक है, सिक्योर रहे मतलब हम अपनी साइट को सिक्योर कर सकें। सर्टिफिकेट हमें यहाँ पे लगाना है। चलो भाई हम सर्टिफिकेट लगाते हैं। सर्टिफिकेट लगाने के लिए हमें सबसे पहले सर्टिफिकेट इशू करना होगा एंड then फिर उसको हमें लगाना होगा। चलो हम लोग यहीं से इशू कर सकते हैं AWS से ही। हमें यहाँ पे सर्च, सर्च करना है सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट मैनेजर। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि हम यहाँ पे मैनेज एंड डिप्लॉय कर सकते हैं SSL सर्टिफिकेट्स। तो हम इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे हम देखिए हमने एक सर्टिफिकेट इशू कर रखा है। आपको क्या करना है, आप रिक्वेस्ट पे जाओगे एंड यहाँ पे आप क्या करोगे, आप फेल टू लिस्ट, ठीक है ठीक वही अभी इसको छोड़ो। हम रिक्वेस्ट पे जाएंगे और यहाँ पे रिक्वेस्ट ऑफ पब्लिक सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। डोमेन मांग रहा है तो आप यहाँ पे अपना डोमेन डाल दोगे। मैं यहाँ पे दो डोमेन ऐड करूँगा, S C M, S C M, सबसे पहले ऐड करते हैं S C M W W W dot S C M, या फिर एक काम करते हैं रूट डोमेन पहले ऐड करते हैं डॉट साइट, ये आप ऐड कर दिए एंड दोबारा एक और डोमेन ऐड कर सकते हो तो हम star dot S C M two zero dot site add कर देंगे। इसका मतलब है कि एस सी एम मतलब हमारा रूट डोमेन हो गया, साथ ही साथ में स्टार का मतलब कोई भी सब डोमेन होगा उसके लिए भी सर्टिफिकेट अप्लीकेबल होगा। उसके बाद आप यहाँ पे ऐड, ऐड और भी कर सकते हो, ठीक है, अनदर डोमेन है, बट अभी के लिए आप यहाँ पे, यहाँ पे चूज़ कर लीजिए डीएनएस वेरिफिकेशन, क्योंकि आप डीएनएस से वेरीफाई करने वाले हो। इफ यू वांट तो आप ईमेल से ही वेरीफाई कर सकते हो, बट मैं यहाँ पे डीएनएस वेरीफाई करने वाला हूँ, ठीक है। डीएनएस में हमें एक की वैल्यू पेयर या एक वैल्यू लगानी होगी अपने फिर डीएनएस सर्वर पे या डीएनएस नेम्स में। अभी मैं आपको बता दूंगा कैसे करना है। उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, कुछ नहीं ज़्यादा, रिक्वेस्ट करना है। अब होगा क्या यहाँ पे आपको, यस आप देखोगे यहाँ पे, यहाँ पे डीएनएस के लिए आपको यहाँ पे एक नेम मिलेगा और उसकी वैल्यू मिलेगी, वो उठा के आपको यहाँ पे इस जगह पे लगाना होगा, यहाँ पे लगाना होगा, ठीक है। सो आप टेंशन मत लीजिए, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। सो आ जाते हैं यहाँ पे, यस ये देखिए, तो आपको सिंपली इसको कॉपी करना है सी नेम में, और सी नेम को कॉपी करके यहाँ पे आना है एंड यहाँ पे चूज़ करना सी नेम और नेम की वैल्यू देनी है ये, और अपने वैल्यू की वैल्यू लानी है, ये कॉपी करनी है और यहाँ पे पेस्ट कर देनी है, और फिर आपको ये रिकॉर्ड ऐड कर देना है। जब आप ये रिकॉर्ड ऐड कर दोगे तो थोड़ी देर बाद आप रिफ्रेश करोगे तो ये वाला सर्टिफिकेट वेरीफाई हो जाएगा, ये वाला सर्टिफिकेट वेरीफाई हो जाएगा।
वेरीफाई हो जाएगा। अभी के लिए हम क्या करते हैं, हमारे पास ऑलरेडी वेरीफाइड सर्टिफिकेट है तो इसको हम डिलीट कर देते हैं। यस, ठीक है। सो आप देखोगे हमारे पास यस नीचे वाला हमारा वेरीफाइड सर्टिफिकेट है, दिए वाला सर्टिफिकेट हमारा वेरीफाइड है। तो ऐसे करके आप इशूड स्टेटस आ जाएगा और यहाँ पे सक्सेस आ जाएगा। दैट मीन्स हमारा सर्टिफिकेट ऑलरेडी वेरीफाइड है। और सर्टिफिकेट लिस्ट देखोगे तो ये हमारा एक्चुअल सर्टिफिकेट है। तो यहाँ पे आपको वेरीफाई करके और फिर आपको ये सर्टिफिकेट यूज़ करना है अपने बीन स्टैक वाले इंस्टेंस पे जो एग्जीक्यूट हो रहा है, ये बीन स्टैक वाले एप्लीकेशन पे जो चल रहा है। कैसे लगाना है ये भी मैं आपको बता दे रहा हूँ, बहुत सिंपल है, बहुत ज़्यादा ही सिंपल है। इतना आप कर लोगे, सर्टिफिकेट बना लोगे, ठीक है। वेरिफिकेशन के लिए आपको डीएनएस में नेम और वैल्यू ये, ये लगानी होगी, आप लगा लीजिएगा। तो एक काम करते हैं, हम लोग अपने इस वाले सर्टिफिकेट की नेम और वैल्यू लगा देते हैं, जिससे बाद में भी अगर वेरिफिकेशन करें तो ये ब्लॉक ना हो जाए, ठीक है। सो यस, ये वाला हम लोग कॉपी कर लेते हैं and we will actually edit this and and then value में आते हैं। वैल्यू में हम अपनी ये वाली वैल्यू उठा के यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, as simple as that, and update कर देंगे, ठीक है। एंड आई थिंक दोनों वैल्यू ऊपर नीचे वाली सेम है, और यस आई थिंक सेम होंगी ये दोनों वैल्यूज, ठीक है। तो मैंने एक ही नेम और वैल्यू यहाँ पे पेस्ट कर दी, तो अब वेरिफिकेशन हमारा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अब हमें क्या करना है, हमें SSL certificate इंस्टॉल करना है। तो इंस्टॉल करने के लिए हम यहाँ पे आएंगे एंड यूज़ करेंगे बीन स्टैक, बीन स्टैक यहाँ पे, एंड हम आ जाएंगे अपने एप्लीकेशन पे और यहाँ पे हम कॉन्फ़िगरेशन पे चलेंगे and once we load the configuration हमें यहाँ पे यूज़ करना है लोड बैलेंसर। तो टेंशन मत लीजिए, मैं ऐसे एक एक चीज़ आपको गाइड कर रहा हूँ स्टेप पे स्टेप बाय स्टेप, तो आपको वैसे ही फॉलो करना है। यहाँ पे हमें दिखेगा लोड बैलेंसर, इसको एडिट करना है तो हम यहाँ पे आएंगे, we will edit this load balancer and नीचे आएंगे एंड हम यहाँ पे आ, दिखेगा लोड बैलेंस्ड, ये देखिए। तो आपको पहले से हो सकता है बाय डिफॉल्ट सिंगल इंस्टेंस दिखे, तो आप इसको लोड बैलेंस पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे इंस्टेंसेस देख लीजिए, मिनिमम एक, मैक्सिमम मैंने एक ही दे रखा था, क्योंकि देखो भाई अभी मैं क्या कर रहा हूँ, अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ फ्री इंस्टेंस। अगर अदरवाइज अगर आप यहाँ पे चेंज करोगे, सपोज मैक्सिमम आप तीन चार ऐसा कर दोगे, तो जब ज़रूरत होगी इसको तो ये क्या करेगा, ये लोड बैलेंस के लिए उतने इंस्टेंसेस को चालू कर देगा। ये समझ में आया मेरी बात मैं क्या कर रहा हूँ? तो एक बार मैं और ट्राई करता हूँ। I think we are using पहले से, इसीलिए ऐसा हो रहा है क्या? हाँ ठीक है। सो यस, तो मैंने एक कर दिया कि भाई मैक्सिमम भी एक ही रहे और इंस्टेंस मिनिमम भी एक ही रहे, जिससे कि हमारा अभी बिल जनरेट ना हो। आप ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, मैक्सिमम एक कर दोगे तो एक ज़रूरत पड़ेगी तो उसको एक और इंस्टेंस बना लेगा, एक और इंस्टेंस बना लेगा, ठीक है। ऑन डिमांड इंस्टेंस, ठीक है, डिफॉल्ट है ये सब चीज़, ठीक है, ऑन डिमांड ही रहने दो इसको, ठीक है। नेक्स्ट नीचे आ जाओ, नीचे आओ, सबसे इंपॉर्टेंट है नीचे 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 यहाँ पे लिसनर्स, लिसनर्स पे आप क्या करोगे, आपके पास एच टी टी पी पहले से होगा, आपको एक ऐड करना है four four three H T T P S, तो आप सिंपली ऐड लिसनर पे आओगे और यहाँ पे पोर्ट ऐड कर दोगे four four three, four four three and यहाँ पे आप चूज कर लोगे एच टी टी पी एस बस। और यहाँ पे आपको सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप करना है एस एस सर्टिफिकेट चूज करना है। तो जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे वही सर्टिफिकेट दिखेगा दिखेगा जो आपने S S L certificate create किया था अभी सर्टिफिकेट मैनेजर के अंदर। बस आप इसको चूज करिएगा एंड फाइनली इसको छोड़ दीजिए, कोई बाकी आप प्रोसेस डिफॉल्ट को रखिए और सिंपली सेव कर दीजिए। जब आप सेव करोगे तो यहाँ पे ये वाला चीज़ यहाँ पे आ जाएगा। बाकी आप इधर देख सकते हो अब ये इनेबल्ड है, ठीक है, आप इसको इनेबल्ड करिएगा, बाय डिफॉल्ट इनेबल्ड हो जाएगा। तो अब क्या होगा कि हमारे बीन स्टैक दो पोर्ट्स पे लिसन कर रहा होगा, एक एच टी पी एस पे फोर फोर थ्री पे और दूसरा हमारा एट ज़ीरो पे ये लिसन कर रहा होगा, ठीक है भाई। तो इस हिसाब से हम लोगों ने ऐड कर दिया अपना सर्टिफिकेट और हमारा जो सर्वर है अब फोर फोर थ्री पे एच टी टी पी एस पे सिक्योर्ड वाले प्रोटोकॉल को लिसन कर रहा होगा। अब हम इसे इस पर रिक्वेस्ट करनी है बस, बाकी आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना। नीचे आकर के बस यहाँ पे आपको अप्लाई और कंटिन्यू कर देना। अभी मैं अप्लाई कंटिन्यू नहीं, नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, बट आप अप्लाई कंटिन्यू कर दोगे एंड यस ये हेल्थ बाद, बाद में ग्रीन आ जाएगा। आई डोंट नो मेरे में ये रेड क्यों आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो हमारा यहाँ से येलो से रेड हुआ था, उसके बाद मैंने इन्वायरमेंट चेंज वगैरह किया था, ठीक है। बट हमारा चल रहा है, हो सकता है आपके में ग्रीन ग्रीन आएगा, ठीक है। हम एक बार रीस्टार्ट करेंगे या आ, कुछ चेंजेस कॉन्फ़िगर करेंगे तो अपने आप से आ जाएगा, ठीक है। रीस्टार्ट ऐप सर्वर एक बार करता हूँ, पहले एक बार आपको दिखा देगा उसके बाद मैं कर दूंगा। इतना करने के बाद अब आप थोड़ा सा वेट करिएगा। वेट जब आप कर लोगे तो आपका S S L certificate apply हो जाएगा। अब आपको क्या करना है यहाँ पे आकर के, और अब आप यहाँ पे एच टी टी पी एस पे एक्सेस कर सकते हो, H T T P S colon slash slash. थोड़ा सा वेट करने के बाद, ठीक है, यस देखो आपकी वेबसाइट यहाँ पे सिक्योर्ड, कनेक्शन सिक्योर्ड, और इस पर क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे security main dot S C M dot S C M two zero dot site and बाकी आप सर्टिफिकेट वैलिड यहाँ पे चेक कर सकते हो, ठीक है। एंड और भी बहुत सारी चीज़ें देख सकते हो यहाँ पे, इसके कनेक्शन सिक्योरिटी इसके बारे में पढ़ सकते हो, वैलिडिटी वगैरह पढ़ सकते हो, मैंने आपको दिखा दिया, सर्टिफिकेट की वगैरह देख सकते हो। तो इस हिसाब से आप अपने कनेक्शन को सिक्योर कर सकते हो। अब आपकी साइट फुल्ली फुल्ली सिक्योर हो चुकी है, ओके। और आप यूज़ भी कर सकते हो, मैंने आपको दिखाया था सर्टिफिकेट। अब आप, आप, अब आपकी साइट चल रही है एकदम डोमेन पे, सिक्योर्ड साइट है, एच टी टी पी एस पे चल रही है। अब आपको एच टी टी पी पे नहीं यूज़ करना साइट, ठीक है, ओके। सो अगर आप डब्ल्यू डब्ल्यू यूज़ करोगे then also we are this site is actually working fine, तब भी ये साइट आपकी वर्किंग फाइन एकदम परफेक्टली चल रही है, ठीक है। अभी ये लॉगिन है आई थिंक, एक बार लॉग आउट कर देते हैं, यस, ठीक है। सो आप परफेक्टली यूज़ कर सकते हो, लाइट थीम सारे सारे फीचर्स को आप यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से आप अपनी साइट को सिक्योर कर सकते हो, डोमेन यूज़ कर सकते हो एंड ए डब्ल्यू एस से सर्टिफिकेट को इंस्टॉल करके। एक चीज़ और बताता हूँ, अगर आपको थोड़ा सा भी कन्फ्यूजन है कि हम क्या ये कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे कर रहे हैं तो हो जाएगा, बिल्कुल आप अपने डोमेन प्रोवाइडर ने जो डी एन एस दिए हैं आपको उस, उन सारे डी एन एस में कॉन्फ़िगर करके और आप काम कर सकते हो मैनेज करके, यस डी एन एस सर्वर्स को इन ये दीज डी एन एस आप रिकॉर्ड ये डी एन एस रिकॉर्ड्स को यहीं से भी यूज़ करके कॉन्फ़िगर करके और अपने डोमेन को पॉइंट करा सकते हो किसी, किसी दूसरे आई पी पे, किसी दूसरे डोमेन पे। बट इफ़ यू वांट कि हम डी एन एस यहाँ से ना मैनेज करें, डी एन एस हम मैनेज करें कहाँ से, यहाँ से अपने राउट 53 से, तो आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना होगा, वो सारे रिकॉर्ड्स यहाँ पे ऐड करने होंगे। लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पे एक क्रिएटेड एक डी एन एस जोन बनाना होगा और जब जोन बन जाएगा तो ये आपको डी एन एस सर्वर कुछ नेम्स देगा, उन सारे नेम्स को यहाँ पे अपडेट करना है।
जैसे अपडेट कर दोगे तो ये सारे रिकॉर्ड्स अब यहाँ नहीं यहाँ नहीं मैनेज होंगे, वो सारे रिकॉर्ड्स अब यहाँ पे मैनेज होंगे। रिकॉर्ड सारे सेम रहेंगे, बस यहाँ पे मैनेज होंगे। तो डीएनएस रिकॉर्ड्स अब यहाँ मैनेज होंगे क्योंकि आपने डीएनएस सर्वर यहाँ का डाल दिया। सेम आप क्लाउड फेयर यूज़ कर सकते हो। If you don't want certificate की आप सर्टिफिकेट AWS से बनाओ तो आप क्लाउड क्लाउड फेयर यूज़ कर सकते हो for DNS management and SSL certificates, ठीक है। तो आप ये ये भी यूज़ कर सकते हो, बहुत बार हम लोग यूज़ भी करते हैं, तो ये भी आप यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह इस तरह से हम अपनी वेबसाइट को AWS पे होस्ट करेंगे। बट बी श्योर, आप ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि आप ढंग से करो चीज़ें, समझ के करो। कभी कभी AWS अच्छा चार्ज भी कर लेता है, बट मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ क्योंकि मैं मतलब ध्यान से करता हूँ, जो फ्री टीयर है उन्हीं को यूज़ करता हूँ। एंड लेस, एक बार प्राइसिंग ज़रूर से देख लीजिए। आप AWS अगर यूज़ कर रहे हो तो बहुत ढंग से वो ध्यान से यूज़ करने की ज़रूरत है, ठीक है, अगर आप बचना चाह रहे हो प्राइसिंग से। अदरवाइज AWS बहुत बहुत ज़्यादा प्राइसिंग चार्ज भी कर लेता है, ठीक है। चलो भाई वीडियो को एंड करते हैं। एंड I hope आपने होस्ट भी कर दिया अपनी साइट को, डिप्लॉय भी कर लिया, साथ ही साथ में आपने डोमेन भी बाय कर लिया। डोमेन बाय करने के बाद आपने रजिस्टर कर दिया, और रजिस्टर मीन्स कि आपने मैपिंग्स भी कर दिए डोमेन की अपने वेब होस्ट या वेब एप्लीकेशंस के डोमेन के साथ, एंड then आपने SSL certificate भी इंस्टॉल कर लिया है। इतना काम हो गया। अब आप अपनी साइट फाइनली एक्सेस कर सकते हो कहाँ पे, अपने डोमेन से, ठीक है। एक चीज़ और है, अब आप लोग करिएगा टास्क, अगर आप एच टी टी पी से एच टी टी पी एस पे ट्रांसफर करना चाह रहे हो, मतलब रीडायरेक्ट करना चाह रहे हो, तो उसको कैसे करेंगे? अगर आप कहोगे तो मैं उसके बारे में वीडियो बना दूंगा, बट ठीक है, कोई दिक्कत नहीं वाली बात नहीं, आप प्रोग्रामेटिकली भी वो चीज़ कर सकते हो, ठीक है। बट अगर आप लोग कहोगे तो मैं वीडियो बना दूंगा। चलो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस के अंदर। अगर आपने यह सीरीज नहीं एक्सेस की तो आप यूट्यूब पे जाइए, मैं आपको बता देता हूँ, आप यूट्यूब पे जा करके एंड हमारे चैनल पे जा सकते हो, एंड प्लेलिस्ट में जा करके सबसे पहले website S C M two point zero मिलेगी, और यहाँ पे आप इसको एक्सेस करो भाई, बहुत इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीज़ें मिलेंगी, और इसके अंदर पूरे स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पूरी होस्टिंग होस्टिंग सब चीज़ मिलेगी, डोमेन वगैरह के साथ कैसे कनेक्ट करोगे, everything you will get to know everything about this, कैसे हम प्रोजेक्ट बनाते हैं, कैसे डेवलप करते हैं। चलो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस के अंदर, नेक्स्ट सीरीज के अंदर। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।